यो तो नई नवीली दुलहन के चहरे का नूर ही कुछ अलग होता है लेकिन जब वो मांग में सिंदूर, गले में मंगल सूत्र और हाथ में सुहाक के नाम की चूडिया पहन ले तो इसके रूप को चार चांद लग जाते हैं लेकिन हमारी नूली वेड और शेर शा, सिधार्ट मलहुत्रा की दुलहनिया के साथ ऐसा कुछ नहीं होता दिख रहा है कियारा पंजाबी परिवार की बहु तो बन गई हैं लेकिन फुल टू मौधन अंदाज में तभी तो अपनी शादी के बाद हुए वेडिंग रिसेप्शन में ट्रिडिशनल लुक छोड़ कर कियारा ने अपने फेवरेट डिजाइनर मनीश मलहुत्रा की कलेक्शन का ब्लाक औन वाइट मर्मेट स्टाइल गाउन इस मौके पर पहना गाउन तक तो तब भी ठीक था लेकिन ना तो इस मौके पर कियारा ने अपनी मांग में सिंदू लगाया और ना ही सिद का पहनाया हुआ दो करोड का मंगल सूत्र पहना यहां तक की मिसिस मलहुत्रा के हाथों से तो उनकी शादी का पिंक चूड़ा भी गायब दिखा ऐसे में वेडिंग रिसेप्शन में काले लिबास और मौडन दुलहन वाले लुक पर अब कियारा बुरी तरहा से ट्रॉल हो रही है लोग तो यहां तक कहने लगे हैं कि ना सिंदूर ना मंगल सूत रितो भला यह कैसी दुलहन दरहसल रवीवार 12 फरवरी की शाम नूली वेट सिधार्थ और कियारा का ग्रान वेडिंग रिसेप्शन मुंबई के सेंट रिजिस होटिल में हुआ अपने वेडिंग रिसेप्शन के मौके पर कियारा ने सेलिब्रिटी डिजाइनर मनीश मलोतरा का एक यूनीक फिश टेल गाउन पहना था जिसमें क्रीम टोन सिल्क टॉप और लंबी ट्रेल वाली ब्लैक स्कर्ट थी अपने लुक को कियारा ने ग्रीन कलर के एक स्टेटमिन पन्ना और डामेंड नेक पीस पहन कर पूरा किया था हाँ वो बात अलग है कि अपने वेडिंग रिसेप्शन के खास मौके पर कियारा सिंदूर, मंगल सूतर और बिना चूडे के ही नजर आई वैसे तो कियारा का ये लुक काफी ग्लामरिस और स्टनिंग था जिसमें कियारा लग तो बहुत सुन्दर रही थी लेकिन उनका ये लुक देखकर कोई ये नहीं कह सकता था कि उनकी अभी-भी शादी हुई है ऐसे में लोगों ने उन्हें इंडियन कल्चर फॉलो ना करने पर जम कर खरी खोटी सुनाना शुरू कर दिया सोशल मीडिया पर क्यारा के वेडिंग डिसेप्शन लुक की वीडियो और तस्वीरें तेजी से वाइरल हो रही है जिन पर नेटिजन्स मिसिस बलहोत्रा को बुरी तरह से ट्रॉल कर रहे है एक यूजर ने क्यारा के लुक को लेकर कहा ये कहा से नई नवेली दुलहन लग रही है एक शक्स ने कहा ना सिंदूर ना मंगल सूत्र फिर से काले कपड़े हमारा कल्चर कितना कलरफुल है इस तरह से कई और लोगों को भी क्यारा का ये मौडन दुलहन वाला अंदाज पसंद नहीं आया वैसे ये पहली बार नहीं था जब क्यारा को मौडन बहुलुक अपनाने पर ट्रॉल होना पड़ा हो इससे पहले जब से दौर क्यारा अपनी शादी के अगले ही दिन जैसल मेरे एरपोर्ट पर कैप्चर हुए थे तब भी क्यारा काले लिबास और एक शॉल पहने नजराई थी उस वक्त भी लोगों ने उन्हें घूप ताने सुनाये थे एरपोर्ट इट्वनिफ़